हाई मैं हूँ तुशाबा और आप देख रहे हैं फंडू कंटेंट दुनिया में ऐसे कई रहस्य में मंदिर है लेकिन भारत को मंदिरों की नगरी कहा जाता है वैसे तो आप बल और बुद्धी की देवता हनुमान जी की कई मंदिरों का दर्शन कर चुके होंगे जहाँ पर आपको हनुमान जी की खड़ी बैठी या लीटी हुई प्रतिमा के दर्शन हुए है लेकिन सिर के बल खड़े हनुमान जी की प्रतिमा ना केवल चमतकारिक और दुरलब है बलकि आप रापय भी है दरसल मध्य प्रदिश की सांस्कृतिक नगरी कहे जाने वाले इंदोर शहर में 25 किलो मुटर दूर उज्जैन रोड पर सावेर नामक स्थान परी अद्बुत और रहस्य में मंदिर स्थित है जहाँ पर हनुमान स्वामी की उल्टी प्रतिबाग स्थापिक की है बता दे पूरे विश्व में यह एक मांतर ऐसा मंदिर है जहाँ पर हनुमान जी की मूर्टी इस तरह से लगी हुई है इस मंदिर को पाताल विजय हनुमान मंदिर भी कहा जाता है यहाँ प्रचलित मान्यता कि अनुसार इस मंदिर का कता रामयान काल से जुड़ी है बता दे कि रामायन के एक प्रसंग अनुसार जब भगवान श्री राम और रावन का यूध हो रहा था तब रावन के मित्र पाताराज अहिरावन ने एक चाल चली उसने वेश बदल कर समय को राम के सेना में शामिल कर लिया एक रातरी जब सभी सो रहे थे तब अहिरावन ने अपनी मायावी शक्ती से श्री राम और लक्षमन को मुर्चित करके उनका अपारन कर लिया था और वह उन्हें पातार लोग ले गया था वानर सेना में इस बात का पता चलने पर हड़कम मच गया और तब एक कभुतर कभुतरी के वार्तालाफ से हनुमान जी को पताच लगा कि भगवान राम और लक्षमन जी को अहिरावन पाता ले गया है जहाँ उनकी बली देने की तयारी चल रही है लेकिन तभी हनुमान जी उन दोनों को खोच करने के लिए पाता लोग पहुच जा प्रानो की रक्षा करते हैं बल्कि उन्हें पाताल से सुरक्षित बाहर भी निकाल कर लेते हैं दरसल जब हनुमान जी पाताल लोग जा रहे थे तब उस समय हनुमान जी के पाउं आकाश की ओर और सीधी धर्ती के और था और यही वज़ा है कि यहां उनकी उल्टी रूप की पूजा करते हैं इस मंदिर के पीपल नीम बरगत के साथ ही दो परिजात के वुक्ष भी है जहां हनुमान जी का वासमानक जाता है मंदिर के आसपास ये रुख्षो पर तोतो की कोई जूंड दिखाई देती है और कहा जाता है कि हनुमान जी के एक बार तोतो का रूप भी धारन किया था देश भर में हनुमान जी की आस्ता रखने वाले लोग इस मंदिर में उनके दर्शन के लिए आते हैं और यहां पर उन